इतने अपडेट्स तो एंड्रॉयड मोबाइल के अंदर दो या तीन साल में नहीं आते हैं जितनी ind money में पिछले कुछ महीनों में आ चुकी हैं। ind money अपनी प्राइस को लगातार जो अपडेट करता रहता है। अगर आप जो है आज की डेट में ind money में अपना demat अकाउंट बनाने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो जो है जरूर देख लेना। ind money app की कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में आपको जो है मिलने वाली है। जानेंगे ind money किस किस सेगमेंट में आपको अपनी सर्विस देता है, अकाउंट ओपनिंग चार्जेस क्या है, AMC Charges क्या है और अब आपसे कितनी ब्रोकरेज जो है चार्ज करता है। और कुछ चार्जेस तो दोस्तों इतने महंगे हैं कि आप बाद में यही कहोगे कि क्या लूट मचा रखी है। सब जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को जो है प्लीज लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। दोस्तों ये कोई पेड या स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, ना ही मैं indmoney app company को डीफ्रेम कर रहा हूं, ना ही मेरा कोई ऐसा इंटेंशन है। दोस्तों indmoney app आपको जो है फोर सेगमेंट में अपनी सर्विस देता है। इंडियन स्टॉक्स में, यूएस स्टॉक्स में, mutual fund and fix deposit यानी एफडी में अपनी सर्विस जो है देता है। सबसे पहले अगर आप जो है indmoney app में अपना demat अकाउंट ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपसे कोई भी अकाउंट ओपनिंग चार्जेस नहीं लिया जाता, यानी एकदम ये फ्री रहने वाला है। और इसके साथ यहाँ पर आपसे कोई एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस यानी AMC Charges भी नहीं लिए जाते, जो कि काफी अच्छी बात है इस ऐप के बारे में। अब बात करते हैं ब्रोकरेज चार्जेस की। अगर आप जो है इक्विटी में ट्रेड करते हैं तो आपको यहाँ पर बीस रुपए या zero point zero five percent brokerage charges देना होगा पर ऑर्डर। अगर दोस्तों आप जो है फ्यूचर एंड ऑप्शन यानी एफ एंड ओ में ट्रेड करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर फ्यूचर इक्विटी और ऑप्शन इक्विटी में आपको जो है बीस रुपए ब्रोकरेज चार्जेस देना होगा पर order. DP charges for delivery on sale order intraday में आपको जो है जीरो चार्जेस देना होगा और डिलीवरी सेल में आपको जो है साढ़े तेरह रुपए पर ऑर्डर देना होगा। फंड ट्रांसफर चार्जेस अगर आप जो नेट बैंकिंग से करते हो तो आपको यहाँ पर दस रुपए पर डिपॉजिट देने होंगे। अगर आप ये फंड ट्रांसफर करते हैं यूपीआई के थ्रू तो आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। ऑटो स्केयर ऑफ चार्जेस आपको यहाँ पर जो है पचास रुपए पर पोजीशन देने होंगे। दोस्तों अगर आप जो है indmoney app के अंदर अपना demat अकाउंट ओपन कर लेते हैं, कॉल एंड ट्रेड फैसिलिटी लेते हैं, तो उस केस में आपको जो है पांच सौ रुपए पर ऑर्डर जो है पे करना होता है। ये सच में बहुत ज्यादा महंगा है, बहुत कॉस्टली है। कंपनी वैसे ही ये कह दे कि ये सर्विस जो है आप यूज मत करो। दोस्तों ind money में आपको जो है यूएस स्टॉक्स का ऑप्शन भी मिलता है। अब जानते हैं कि यहाँ पर आपको कितने चार्जेस जो है पे करने पड़ते हैं। Account opening fee, account maintenance charges, profile verification, S I Ps, in US stocks and ETFs and tracking charges यहाँ पर आपके जो है जीरो रहने वाले, फ्री ऑफ कॉस्ट आप जो है ये कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं अगर आप जो है यूएस स्टॉक्स में विड्रॉल करते हैं तो वहां पर आपसे जो है चार्जेस जीरो लिए जाते हैं, लेकिन अगर आप ये करते हैं फेडरल सेविंग अकाउंट से तब आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लिया जाएगा। अदरवाइज अगर आप जो है विड्रॉल करते हैं किसी दूसरे बैंक में तो उस केस में आपको यहाँ पर पांच डॉलर जो है पे करना पड़ेगा अपनी विड्रॉल अमाउंट के ऊपर। दोस्तों यूएस स्टॉक्स ब्रोकरेज चार्जेस आपसे यहाँ पर आपके डिपॉजिट अमाउंट पे 0.15% लिया जाता है और IND money platform फी आपसे यहाँ पर 0.75% ली जाती है। ind money में आप जो है म्यूचुअल फंड्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। इस सेगमेंट में आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाते हैं। ind money में आप जो है फिक्स डिपॉजिट्स यानी एफडी में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं और इसके लिए आपको कोई भी चार्जेस जो है पे नहीं करने हैं। दोस्तों यहाँ पर आप जो है फेडरल बैंक में, बजाज फाइनेंस में, श्रीराम फाइनेंस में अपना फिक्स डिपॉजिट जो है ओपन करवा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर सभी चार्जेस के साथ आपको जो है गवर्नमेंट चार्जेस भी पे करने पड़ेंगे और एप्लीकेबल जो भी जीएसटी होगा वो भी पे करना होगा। INDmoney app आपको जो है गूगल प्ले स्टोर और एप्पल स्टोर पे मिल जाता है। गूगल प्ले स्टोर में जो है 50 लाख से ज्यादा डाउनलोड आज की डेट में हो चुके हैं। 4.4 स्टार रेटिंग जो है इसको मिली हुई है, जो कि आज की डेट में काफी अच्छी रेटिंग है। कस्टमर केयर सर्विस की बात करें तो यहाँ पर आपको जब बहुत सारे ईमेल आईडी मिल जाते हैं अलग-अलग सेगमेंट के लिए, जहां आप जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। कुछ फोन नंबर भी मिल जाता है। अगर बात करें इंडियन स्टॉक्स की तो कस्टमर सर्विस यहाँ पर आपको जो है कुछ ईमेल आईडी मिल जाते हैं, साथ में कुछ फोन नंबर भी मिल जाते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज मिसिंग लगे कि यहाँ पर एक डेडिकेटेड नंबर नहीं मिलेगा कस्टमर केयर टीम का। तो दोस्तों यहाँ पर यह कमी साफ दिखाई देती है। अगर आपने ind money का जो कस्टमर सर्विस है उसका एक्सपीरियंस किया है, उसको अगर आप शेयर करना चाहते हो तो आप जो है नीचे कमेंट कर कर शेयर कर सकते हैं। दोस्तों ind money में आप जो है इंडियन स्टॉक्स में, यूएस स्टॉक्स में और म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि फिक्स डिपॉजिट यानी एफडी में तो आप अपने बैंक अकाउंट में ही इन्वेस्ट कर सकते हैं। बाकी Indian stocks charges same Groww app जैसे ही हैं। ओनली कॉल एंड ट्रेड जो चार्जेस है पाँच सौ रुपये बहुत ज्यादा है। अगर आप इन सेगमेंट में ट्रेड करते हो तो आप यहाँ पर अपना demat अकाउंट ओपन करने की सोच सकते हैं। तो दोस्तों ये थी सारी detail about INDmoney app के बारे में। बाकी अगर आप ind money में अपना demat अकाउंट ओपन कर चुके हैं, आप इसे आज की डेट में यूज करते हैं, आपका क्या एक्सपीरियंस है नीचे कमेंट करके जरूर शेयर करें, ताकि इन फ्यूचर जो भी लोग इस वीडियो को देखें उनको एक रियल फीडबैक मिल सके। होपफुली वीडियो आपके लिए जो है यूजफुल रहे और वीडियो में आपको जो कुछ ना कुछ नया जानने को मिले। तो दोस्तों इसी बात पे इस वीडियो को जो है लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। अगर आप जो है HDFC सिक्योरिटीज के नए discount broker app HDFC Sky के बारे में सब जानना चाहते हैं तो ये वाली वीडियो जरूर देख लेना, इस वीडियो को जो है मिस मत करना।